Hey guys, welcome to our channel. आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो गाइस, जिन भी स्टूडेंट का प्रीलिम्स हो चुका है और जिनका चौदह को प्रीलिम्स है, उसके बाद आप लोगों को लग जाना है मेंस की तैयारी पे। और I B P S R R B P O और क्लरिकल दोनों की मेंस की स्ट्रेटेजीज में बताऊंगा आप लोगों को कि हंड्रेड प्लस स्कोर आप लोगों को किस तरह से करना है। तो कंप्लीट वीडियो रहेगा मेंस की स्ट्रेटेजी पे, तो पूरा वीडियो जरूर देखना, तभी चीज़ें समझ में आएगी। और थोड़ा सा लंबा हो सकता है वीडियो, तो पेशेंस बनाए रखना वीडियो के अंदर, क्योंकि सारी चीज़ें इसमें अपने कवर करनी है कि क्या कुछ चीज़ें किस तरह से आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम पे जुड़ना मत भूलिए, वहाँ पे बहुत सारे अपडेटेड और फ्री पीडीएफ्स आपको मिलते रहते हैं, तो टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाइए, लिंक जो वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो गाइस, सबसे पहले नज़र दौड़ाते हैं अपने डेट्स की ओर कि क्या कुछ डेट है एग्जाम की। तो देखिए, exam officer scale first PO का एग्जाम आपको रहेगा 25 तारीख को, 25 सितंबर को आपका पीओ का एग्जाम रहेगा। 25 सितंबर लिख लो डेट, पीओ का एग्जाम रहेगा, पहले से फिक्स है। ऑफिस असिस्टेंट यानी RRB क्लेरिकल का जो एग्जाम है वो रहेगा 3 अक्टूबर को, 3 अक्टूबर को RRB क्लेरिकल का एग्जाम रहेगा। तो ये दोनों डेट आप लोग लिख के रख लो कि इन डेट पे एग्जाम होना है। और 14 के बाद आप लोगों के पास जो टाइम बचेगा वो लमसम 40 दिन बचेगा पीओ के लिए और पैंतालीस सैंतालीस दिन आप लोगों के लिए क्लेरिकल के लिए बचेगा। तो यही टाइम बचेगा आप लोगों को मेंस की प्रिपरेशन के लिए। तो ये टाइम आप लोग लिख के नोट कर लो कि ये टाइम जो अपना इतना बचा हुआ है 14 तारीख के बाद। थोड़ा सा अगर आप इधर नज़र दौड़ाओगे तो ये जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन आया था उसमें डेट मेंशन है कि आप लोगों का जो फाइनल रिजल्ट है वो जनवरी 2022 की फर्स्ट जनवरी को आपका जो है वो अलॉटमेंट जिस भी बैंक में आप लोग सिलेक्टेड हो रहे हो वो आपको मिलेगा। तो फर्स्ट जनवरी को आपका फाइनल रिजल्ट जो है RRB क्लेरिकल मेंस और RRB PO के अंदर आप लोगों को पता है कि मेंस के बाद इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के लिए उन्होंने अक्टूबर नवंबर डेट बोला हुआ है। तो अक्टूबर नवंबर में आपका इंटरव्यू होगा और जो जनवरी की फर्स्ट तारीख होगी 2022 की, फाइनल रिजल्ट आप लोगों का आ जाएगा। अब देखने वाली बात है कि चैनल में से कितने स्टूडेंट जो वो, मेरी ये उम्मीद है कि मैक्सिमम स्टूडेंट सिलेक्टेड हो और कमेंट करें नीचे आगे कि सर I am selected. तो यार यही आप लोगों के लिए मैं दुआ करूंगा कि आप लोग सभी सिलेक्टेड हो जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं, और आपका नाम एक तारीख को जरूर लिस्ट में आए। अब अपने बात करते हैं कि मेंस का सिलेबस क्या रहता है। देखिए, वैसे तो अगर बात की जाए तो RRB क्लेरिकल और RRB PO सिलेबस में ज़्यादा चेंजेस है नहीं, लेवल का चेंजेस है क्योंकि पीओ में थोड़ा सा स्टैंडर्ड बढ़ा देते हैं पेपर का, मैथ्स रीजनिंग हार्ड कर देते हैं और क्लेरिकल में जो वो ईजी वाला लेवल डालते हैं, तो वहाँ पे कट ऑफ भी ज़्यादा जाता है, अटैम्प्ट भी ज़्यादा होते हैं और करने लायक पेपर भी होता है। पीओ के अंदर कट ऑफ कम जाता है, पेपर थोड़ा सा मॉडरेट आता है और मैथ्स और रीजनिंग में वहाँ पे हार्ड चीज़ें डाल देते हैं, तो इस वजह से। तो चलिए अब देख लेते हैं क्या कुछ आता है। रीजनिंग की अगर मैं बात करूँ तो 40 क्वेश्चन आते हैं, 50 मार्क्स के आते हैं और कंपोजिट टाइम 2 घंटे का टाइम है यहाँ पे। इसके बाद Computer नॉलेज की बात करूँ, 40 क्वेश्चन आते हैं, 20 मार्क्स के आते हैं। 40 क्वेश्चन होते हैं पर 20 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं। जनरल अवेयरनेस आता है, 40 में से 40 क्वेश्चन आते हैं। इंग्लिश और हिंदी में से कोई भी एक लैंग्वेज आप कर सकते हो और जो भी स्टेट की लैंग्वेज है वो भी आप लोग कर सकते हो, तो उसमें 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स की रहती है। न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करूँ तो 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स के रहते हैं, 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स दो घंटे का टाइम, ये क्लरिकल का सिलेबस है। पीओ का आप लोगों को पता ही है सेम चीज़ें रहने वाली है, लेवल का फ़र्क है क्योंकि यहाँ पे क्वांटिटी एप्टीट्यूड है और यहाँ पे न्यूमेरिकल एबिलिटी, इतना ही फ़र्क है यहाँ पे, बाकी सारी चीज़ें सेम यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो अब अगर प्लान अपने कर रहे हैं कि हंड्रेड प्लस मार्क्स कैसे लेके आएँ, देखिए रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर आप लोग जितना चाहो उतना स्कोर कर सकते हो। पीओ के अंदर मैं बात करूं तो आप लोग मैक्सिमम 35 तक आप लोग स्कोर को लेके जा सकते हो, यानी 35 क्वेश्चन की बात कर रहा हूं मैं। 35 क्वेश्चन अगर आप लोग कर पाते हो पीओ के अंदर या 35 नंबर भी लेके आते हो तो बहुत अच्छी बात रहेगी आप लोगों के लिए कि 30 से 35 के बीच अगर आपके मार्क्स भी आ जाते हैं तो भी बहुत अच्छी चीज़ है कि 30 अगर आप अटैम्प्ट करते हो 40 में से तो आपको पता है वहाँ पे मार्क्स 1.25 मल्टीप्लाई होते हैं। तो अगर आप 30 भी अटैम्प्ट कर लेते हो रीजनिंग के अंदर तो बहुत ही अच्छे अटैम्प्ट होंगे आपके। रीजनिंग के अंदर आपको करना कुछ नहीं है, पजल आएगी वहाँ पे आप लोगों के लिए, इनपुट आउटपुट आएगा, पजल और इनपुट आउटपुट आप लोग इनकी प्रैक्टिस करो, जितनी ज़्यादा इनकी प्रैक्टिस करोगे उतने कम टाइम में आप लोग बना पाओगे। न्यू पैटर्न वहाँ पे कुछ नहीं देखने को मिलेगा आप लोगों को, इनपुट आउटपुट देखने को मिलेगा, न्यू टाइप की कोडिंग डिकोडिंग देखने को मिलेगी, पजल देखने को मिलेगी आप लोगों को, और इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। इतनी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पे देखने को मिलेगी। न्यू टाइप की अल्फा न्यूमेरिक सीरीज होती है वो आपको थोड़ा सा मॉडरेट लेवल उसका करके आपको देखने को मिल सकती है। बाकी आप लोगों को इनपुट आउटपुट है ही पाँच नंबर का, कोडिंग डिकोडिंग पाँच मार्क्स की यही है, बाकी पजल होती है और बाकी लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन होते हैं आपके पाँच से छः, यही आप लोगों का कंप्लीट रहता है। और मे बी स्लोग के क्वेश्चन है वो भी डाल सकते हैं वहाँ पे, क्योंकि ओनली ओनली फ्यू वाले जो स्लोग है वो उनको मॉडरेट करके और वहाँ पे पाँच क्वेश्चन वो भी डाल सकते हैं। कोडेड इनइक्वलिटी के पाँच क्वेश्चन डाल सकते हैं। तो ये कुछ टॉपिक है रीजनिंग के अंदर जिनको आप लोग कवर करना है। और रीजनिंग के अंदर प्रैक्टिस ही एकमात्र एक ऐसा साधन है जिसे आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर वहाँ पे गेन कर पाओगे। Computer अवेयरनेस की बात करूँ तो देखिए हमने एक पीडीएफ दी है Computer अवेयरनेस की, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। मात्र पच्चीस रुपये की पीडीएफ है। मेरे को नहीं लगता कि उसे बाहर क्वेश्चन आएगा। अगर आपका मन नहीं मानता कि सर इतने से हमारा मन नहीं मानता तो आप अदर पीडीएफ्स भी ले सकते हो। अगर आपके पास कोई बुक्स है वो भी पढ़ सकते हो, पर उस पीडीएफ को आप लोग सिर्फ पच्चीस रुपये की पीडीएफ है, एक बार लेके ज़रूर देख लेना, क्योंकि पच्चीस रुपये ज़्यादा नहीं है। तो आप लोगों को खुद पता लग जाएगा कि उसमें सारी चीज़ें कवर की गई है। अगर कुछ चीज़ें मिस है तो वो हम और उसमें ऐड कर देंगे, आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी पच्चीस रुपये की पीडीएफ है, हमने खुद तैयार की अपने हाथ से, तो आप लोगों को उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। और Computer के अंदर मैं आप लोगों को बताऊं कि 10 से 12 भी अगर स्कोर हो जाता है तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। अब Computer के अंदर होता क्या है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनकी Computer के अंदर कट ऑफ फेल हो जाती है। Computer की कट ऑफ अगर चार नंबर भी जाती है, दो नंबर भी जाती है ना, तब भी उनकी कट ऑफ जो है सेक्शनल कट ऑफ फेल हो जाती है। तो ये रियलिटी है। और लास्ट ईयर मैंने बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट देखे जिनकी Computer के अंदर कट ऑफ के कारण वो RRB PO लगने से चूक गए। बाकी उनके स्कोर अच्छे थे, हंड्रेड के करीबन स्कोर थे, और Computer की कट ऑफ उनकी पास नहीं हुई और वो आप लोगों को पता है कि यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ और ओवरऑल कट ऑफ दोनों को क्रॉस करना होता है, तो अगर वो सेक्शनल कट ऑफ पास नहीं करेगा तो कैंडिडेट आप लोगों को पता ही है क्या होता है फिर। तो इससे अच्छा कि रिस्क ना लिया जाए और इस पीडीएफ को पढ़ा जाए। हिंदी में पीडीएफ है, आप लोगों को समझ में आ जाएगी। जर्नल अवेयरनेस के लिए बेस्ट सोर्सेज अफेयर क्लाउड है। अभी मैं आपको एनालिसिस दिखाऊंगा लास्ट ईयर क्वेश्चन किस टाइप से आए थे उसमें। इसके बाद अपने देखें हिंदी लैंग्वेज और न्यूमेरिकल एबिलिटी। देखो न्यूमेरिकल एबिलिटी में तीन डीआई आएंगे, लॉजिक डीआई आएंगे। पहले ही बता दूं एक्स वाई मान के ही डीआई करने पड़ेंगे, वहां पे लॉजिक वाले डीआई होंगे। आज तक का इतिहास तो ये रहा है कि जो अर्थमेटिक वाले टॉपिक होते हैं उन पे डीआई आया नहीं आरआरबी में, मे भी आ भी सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है कि ना ही आए, पर आया नहीं आज तक तो लगता नहीं है भी आएगा। पर आप लोग अपने टॉपिक के कंसेप्ट के लिए रखो, अगर आ भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं, हम कर लेंगे। इसके बाद जो लॉजिकल डीआई आता है वो ही आता है इसके अंदर, तीन डीआई लॉजिकल आएंगे। जितना ज़्यादा आप लोग सोच सकते हो उतना ज़्यादा आप लोगों को फायदा रहेगा। जितनी ज़्यादा आप लोग मॉक टेस्ट लगाओगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे लॉजिकल डीआई की, उतनी ज़्यादा आप लोगों के लिए फायदेमंद रहेगा। बाकी क्यू वन क्यू टू के क्वेश्चन आएंगे, डाटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन आएंगे, अर्थमेटिक के क्वेश्चन, ईजी क्वेश्चन आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पांच रॉन्ग नंबर सीरीज आप लोगों के लिए आ सकती है, जो कि थोड़ा सा टफ लेवल आप लोगों को बढ़ा के दे सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों के लिए डाटा सफिशिएंसी के पांच क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाहर इसमें कुछ भी आने के चांसेस है नहीं। अगर क्वाड्रेटिक क्वेश्चन डालते हैं तो वो भी हार्ड वाले डालेंगे, पर मुझे नहीं लगता कि डालेंगे वो, सिर्फ डीआई पे ही आपका रहने वाला ही है और बाकी अर्थमेटिक के क्वेश्चन आपके रहेंगे। हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज, देखिए इंग्लिश जिनकी अच्छी है वो इंग्लिश अटैम्प्ट करें, हिंदी जिनकी अच्छी है वो हिंदी अटैम्प्ट करें। हिंदी के अंदर मैं आप लोगों को ये बोल रहा हूँ कि एटलीस्ट कम से कम चालीस में से यार बीस मार्क्स आप स्कोर करो हिंदी के अंदर, कम से कम बोल रहा हूँ, क्योंकि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है, इसमें अगर आप बीस मार्क्स लेके आ गए ना तो आप बहुत सारे लोगों से आगे चले जाओगे, क्योंकि हिंदी का जो लेवल आ रहा है ना एग्जाम के अंदर वो बहुत अच्छा लेवल आ रहा है, क्योंकि वहाँ पे मार्क्स बहुत कम आ रहे कैंडिडेट के, पंद्रह, सोलह, सत्रह, दस, नौ, आठ, चार, इस तरह से मार्क्स आ रहे हैं। तो हिंदी का लेवल बहुत अच्छा है। इसका एकमात्र साधन है कि आप लोग प्रैक्टिस करें, जितनी ज़्यादा उसके प्रैक्टिस करें। और एक सोर्स भी है हिंदी का, वो अगर आप लोगों को जाना है तो टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर लेना, क्योंकि यहाँ पे मैं नहीं बता सकता आपको। टेलीग्राम पे पर्सनली मैं बता दूंगा कि कौन सा सोर्स है, तो वो आप लोग फॉलो कर लेना, मे भी उससे आपको फ़ायदा हो जाए। बाकी जितनी ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करोगे हिंदी की, एडिटोरियल पढ़ोगे, साथ में मॉक टेस्ट में हिंदी जो आती है वो लगाओगे, तो आपको कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। पर एक अच्छा सोर्स मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगा, अगर आप टेलीग्राम पे आके पूछोगे तो मैं बता दूंगा, वहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं है, कोई इश्यू नहीं है उसमें। तो ये आपका कुछ प्लान रहना चाहिए। और ये वाली पीडीएफ जो वो Computer Awareness के लिए कंप्लीटली IBPS RRB PO और क्लरिकल के लिए बनाई गई है, हिंदी के अंदर पीडीएफ है, तो आप लोग एक बार विजिट कर लेना, आपको पता लग जाएगा।
ये RRB PO के अंदर जो लास्ट ईयर पूछे गए थे क्वेश्चन, उनके बारे में बात करते हैं, जनरल अवेयरनेस के बारे में, जीए सेक्शन के बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन 35 क्वेश्चन में से 32 क्वेश्चन यहाँ पे कलेक्ट किए गए हैं। 32 क्वेश्चन यहाँ पे अफेयर क्लाउड की टीम के द्वारा कलेक्ट किए गए हैं कि स्टूडेंट का रिव्यू लेके कि कौन कौन से क्वेश्चन वहाँ पे पूछे गए हैं। उसमें से अगर मैं आप लोगों को बताऊँ कि लेवल हार्ड लेवल पूछा गया था लास्ट ईयर, जीए का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा के पूछा गया था। करंट अफेयर से इकतीस क्वेश्चन वहाँ पे थे। अब आप लोग बोलोगे सर करंट अफेयर के क्वेश्चन तो वहाँ पे थे ही नहीं, वहाँ पे तो कुछ और ही पूछ रहा था। पर जिन्होंने अगर एग्जाम दिया है तो इकतीस क्वेश्चन, थर्टी वन क्वेश्चन वहाँ पे करंट अफेयर के थे, उनमें से अफेयर क्लाउड ने उनतीस क्वेश्चन कवर किए हैं। अब इस उनतीस क्वेश्चन को अगर आप लोग कवर करना चाहते हो तो आपको कंप्लीट अफेयर क्लाउड पढ़ना पड़ेगा, जो कि हार्ड लेवल इसको बोलेंगे अपने, क्योंकि अगर नॉर्मली कोई कॉमन क्वेश्चन होता है वो अगर पूछता है तो उसको अपने मॉडरेट लेवल बोल सकते हैं। अगर कॉमन क्वेश्चन ना पूछ के वो डाटा पूछ लिया किसी का या कुछ क्वेश्चन के अंदर से घुमा के क्वेश्चन पूछ लिया तो उसको हार्ड लेवल अपने बोलेंगे। और दो क्वेश्चन अफेयर क्लाउड कवर नहीं कर पाया उनमें, मेंशन देख रहे हैं आप लोगों को। Most of the question from last ten plus old news, दस महीने का जीके पूछा गया था लास्ट ईयर, और साथ में कुछ ओल्ड न्यूज भी पूछी गई थी। ये क्यों पूछा गया था, इसका रीजन क्या था कि लास्ट ईयर एग्जाम लेट हो गया था, कि एग्जाम जो आपका होना था अक्टूबर में शायद, और वो हुआ था तीस जनवरी को जाके, तो इतना लेट जितना ही एग्जाम पोस्टपोन होता है मेंस का उतना जीके का भार आप पे बढ़ेगा, जीके आप लोगों का बढ़ता ही चला जाएगा। तो एसबीआई अभी पोस्टपोन हुआ है तो मे बी जब तक एसबीआई पोस्टपोन रहेगा जीके का भार बढ़ता ही चला जाएगा, वो लास्ट का जीके उठाएंगे पुराना और डाल देंगे। इसलिए जीके के लिए आप लोग प्रिपेयर रहे करो हमेशा। इसके बाद अगर बात की जाए तो स्टैटिक के जो क्वेश्चन उन्होंने पूछे हैं, दो क्वेश्चन स्टैटिक से थे, वहाँ पे करंट स्टैटिक जीके था। स्टैटिक बैंकिंग के दो क्वेश्चन ईजी वाले पूछे गए थे। तो ये कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे RRB PO mains में, ये एनालिसिस है। तो आप लोग देख सकते हो कि लास्ट दस मंथ के, पर इस साल चांसेस कम है क्योंकि इस साल सिर्फ सिक्स मंथ का जी आप लोग तैयार करो, क्योंकि अगर एग्जाम की डेट जो पहले से फिक्स है उसी पे एग्जाम होता है तो जी एस लास्ट सिक्स मंथ का ही आता है। अगर छः छः महीने एग्जाम पोस्टपोन होते हैं मेंस के तो मैं भी जीके जो है वो बढ़ेगा, बाहर बढ़ेगा, उस पर कोई दिक्कत नहीं है। पर जीके के लिए इस बार आप लोग सिक्स मंथ को ही कवर करो क्योंकि एग्जाम ऑन डेट पे होगा आपका। इसके बाद क्लरिकल की मैं बात करूँ तो यहाँ पे क्लरिकल के अंदर जो पूछे गए थे उनचालीस क्वेश्चन कलेक्ट हुए हैं यहाँ पे, और लेवल मीडियम पूछा गया था। करंट अफेयर्स के पंद्रह क्वेश्चन थे और पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे कवर किए गए हैं, और मोस्टली क्वेश्चन सेंटर की जो स्कीम होती है गवर्नमेंट की उनसे थे, और दस महीने के क्वेश्चन क्लरिकल में, क्योंकि क्लरिकल आपका मे बी फरवरी में जाके हुआ था तो इसलिए जो वो ये दस मंथ का जीके पूछा गया था। आगे बात करें तो स्टैटिक जीके से ग्यारह क्वेश्चन यहाँ पे कवर हुए हैं। स्टैटिक जो करंट स्टैटिक जीके था उससे ग्यारह क्वेश्चन आप लोगों के लिए, और बैंकिंग से दो क्वेश्चन थे, और स्टैटिक जीके के पांच क्वेश्चन थे। स्टैटिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के जो क्वेश्चन थे सात क्वेश्चन थे। तो आप लोग देख सकते हो कि बैंकिंग का बार यहाँ पे बढ़ गया था, स्टैटिक का करंट, ये भी करंट अगर स्टैटिक जीके है तो करंट में ही आएगा ये, तो इसलिए करंट का क्वेश्चन जो आप लोगों को छब्बीस से सत्ताईस क्वेश्चन देखने को मिला था। तो करंट से आप लोगों के तीस क्वेश्चन आते हैं आरआरबी में, ऐसी बात नहीं आते नहीं, पर वो कोई ना कोई सोर्स अगर आप लोग फॉलो कर रहे हो शायद वो कवर ना कर पाएँ, या डीप क्वेश्चन हो थोड़े से हार्ड हो, तो वो वाले क्वेश्चन यहाँ पे पूछ सकते हैं।
और कोई कैंडिडेट अगर अफेयर क्लाउड्स का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है तो उसके लिए सात अगस्त से सोलह अगस्त तक सत्तर परसेंट ऑफ है और BANKINGSUCCESS कोड यूज़ करने पे आपको एक्स्ट्रा ऑफ भी मिलेगा। तो ये वाला आप लोगों के लिए प्लान रहेगा। सोलह अगस्त तक ये लास्ट प्लान है, उसके बाद कोई भी डिस्काउंट नहीं आएगा अफेयर क्लाउड पे। तो ये वाला कोड यूज़ कर लेना अगर आप लोगों को अफेयर क्लाउड चाहिए तो वहाँ पे आप लोगों को ये कोड यूज़ करने पे सत्तर परसेंट डिस्काउंट आपको सात से सोलह तारीख तक मिल जाएगा। अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो, लिंक दोनों को मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। अब जो मॉक टेस्ट की बात आती है कि सर बेस्ट मॉक टेस्ट कौन सा रहेगा अगर हम यूज करें मेंस के लिए, तो देखिए बेस्ट मॉक टेस्ट सभी है, ये बात नहीं है कि कोई मॉक टेस्ट बेस्ट नहीं होता, अपने आप में सभी बेस्ट होती हैं। पर मैं आप लोगों को Olivboard सजेशन दूंगा क्योंकि उनका लेवल जो होता है वो बहुत अच्छा लेवल होता है और मेंस के लिए वैसा ही लेवल आपको चाहिए। तो Olivboard आप लोग ले सकते हो, लिंक और कोड दोनों डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसको भी चेक कर सकते हो। क्योंकि मेंस के मॉक टेस्ट बहुत कम मिलते हैं, दस ही मॉक टेस्ट मिलते हैं हर एक साइड से, तो आप दो या तीन साइड में आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि दो या तीन साइड का मॉक टेस्ट आप लोग लो। आप लोग अगर Olivboard का चाहते हो तो Olivboard का लिंक भी नीचे है, ग्रेडअप का अगर चाहते हो तो ग्रेडअप का लिंक भी नीचे है। इन दोनों के अच्छे मॉक टेस्ट है मेंस के लिए, आप लोग ट्राई कर सकते हो क्योंकि दस दस मॉक टेस्ट ही मेंस के मिलते हैं। तो आपको कम से कम अगर आप लोगों ने दस पंद्रह या बीस मॉक टेस्ट मेंस के लगा लिए तो एग्जाम देने जाओगे ना, तो मैं इस बात की गारंटी देता हूँ कि अगर आपने बीस मॉक टेस्ट दिए हैं, उनका फुली एनालिसिस किया है, कोई भी आप लोगों ने ईमानदारी से अगर मॉक टेस्ट किए हैं तो डेफिनेट आपको फायदा होगा एग्जाम के अंदर। और मार्क्स जब आएंगे तो आप लोग खुद बोलोगे सर बीस मैंने मॉक टेस्ट दिए थे, ईमानदारी से दिए थे और उनका एनालिसिस किया था, तो डेफिनेटली मेरे मार्क्स जो वो बढ़ के आए थे और मैं सिलेक्टेड हुआ हूँ। तो ये मैं गारंटी देता हूँ क्योंकि मॉक टेस्ट के बिना आप लोग मेंस में जाते हो, बहुत सारे लोग आपको ये बोलेंगे, रिकमेंड करेंगे मॉक टेस्ट मत लगाना क्योंकि मॉक टेस्ट में आपके दो घंटे चले जाते हैं, बाकी एनालिसिस करने पे दो घंटे और चले जाते हैं, चार घंटे आपके खराब होते हैं, आप चार घंटे जीए पढ़ो। तो देखिए जीए से एग्जाम पास नहीं होगा। अब लास्ट ईयर RRB PO जिन्होंने दिया उनको पता है कि जीओ सिर्फ और सिर्फ जीए पढ़ने से एग्जाम पास नहीं हुआ उनका। जीए के अंदर उनके मार्क्स ही दस बार आए थे और जिनकी मैथ्स और रीजनिंग अच्छी थी उनके मैथ्स और रीजनिंग में मार्क्स आए थे सत्तर सत्तर, तो वहाँ से उनका सिलेक्शन हो गया। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप लोग मॉक टेस्ट लगाओगे तो आप लोगों के लिए जो लास्ट मेरी सजेशन है वो यही है कि जिस बंदे ने इस एग्जाम के अंदर, जिस भी कैंडिडेट ने टाइम मैनेजमेंट सीख लिया उसका एग्जाम पास है। अब टाइम मैनेजमेंट किस तरह से करना है अगर ये आपको जानना है तो मैं एक शॉर्ट वीडियो आपको इस पर डाल दूंगा कि मेंस के लिए टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, कितना टाइम किस सब्जेक्ट को दे, कौन सा सब्जेक्ट पहले करें। ये वीडियो लंबा हो जाएगा अगर इसमें बताऊंगा। तो अगर आप लोगों को ये स्ट्रेटेजी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना, एक वीडियो डाल दूंगा टाइम मैनेजमेंट का कि मेंस के अंदर टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, तो वो जल्दी डाल दूंगा अगर आप लोग कहोगे। और मॉक टेस्ट में भी वही चीज़ आप लोग करना, जो टाइम मैनेजमेंट मॉक टेस्ट में करोगे वही रियल एग्जाम में करना, तो आपको फ़ायदा बहुत हो जाएगा। और इसके अलावा आप लोगों के लिए मेंस के स्पेशल टेस्ट, और किसी कैंडिडेट को अगर मेंस के लिए स्पेशल कोर्स चाहिए, यानी लाइव क्लासेस वगैरह, जैसे रीजनिंग वगैरह की, मैथ्स वगैरह की, Computer की, तो ग्रेडअप आप लोगों के लिए लेके आया है कोर्सेज, पचास परसेंट डिस्काउंट है, B S fifty code use करना है, ये वाला कोड यूज़ करना आप लोग ग्रेडअप सुपर पे आइए तो B S fifty code use करना, आपको साठ घंटे की यहाँ पे लाइव क्लास मिलेगी। ग्रीन कार्ड का आपको सब्सक्रिप्शन फ्री मिल जाएगा, यानी जो मेंस के टेस्ट आप लोगों को चाहिए ना ग्रीन कार्ड वाले, जो RRB PO और क्लरिकल दोनों के लिए टेस्ट है मेंस वाले, वो इसमें फ्री मिल जाएंगे आप लोगों को। और पचास नोट्स की पीडीएफ मिल जाएगी, पचास फुल लेंथ मॉक और क्विजेज आपको मिलेगी, सेक्शनल क्विजेज आपको मेंस के लिए, सिर्फ स्पेशली मेंस के लिए कोर्स है। तो इनरोलमेंट इसमें स्टार्ट हो चुके हैं, आप लोग चाहते हो तो B S fifty code use कर लेना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आप लोग देखिए लाइव कोर्सेज रहेगा आप लोगों के लिए, और ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए यहाँ पे सब्जेक्ट मैटर, यहाँ पे एक्सपेक्ट आप लोगों को, परफॉर्मेंस एनालिसिस आपको होगी, और सभी एग्जाम के लिए डाउट भी आपके यहाँ पे क्लियर होंगे। तो मेंस के लिए अच्छा कोर्स है, ग्रेडअप की तरफ से है और अच्छे लेवल के क्वेश्चन ग्रेड करवाता है। तो बी एस फिफ्टी को यूज कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका। अगर आप लोग चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, इस कोर्स को परचेज कर लीजिए, बहुत कम प्राइस पे है और बी एस फिफ्टी पे तो डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो एक बार पैसा लगा दिए और RRB PO में आपकी जॉब हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। तो आप लोग अगर मेहनत करोगे तो डेफिनेटली यार जॉब जो वो आपकी इस बार आ जाएगी। तो सभी को best of luck, all the best. जिनको जो डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, टाइम मैनेजमेंट वाला चाहिए तो बता देना, वीडियो आ जाएगा नेक्स्ट। Thank you दोस्तों, have a nice day.